एक तो सिंचाई की समस्या हो रही है, दूसरे लास्ट में आप देखते हैं कि गर्मी में टेम्परेचर एकदम बढ़ जाता है, जो सामान्य तापमान रहता है उससे काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है, जिससे जो हम गेहूं लगाते हैं वो नॉर्मल गेहूं की वैरायटियाँ जब हम लगाते हैं तो लास्ट में पकने के टाइम तक ना पहुंच के पहले ही वो पक जाते हैं, या हम ऐसे कहें कि वो सूख जाती हैं, पैदावार कम हो जाती है, दाना बैठ जाता है, उससे बहुत बड़ा नुकसान हम किसान भाइयों को होता है। तो आज की वीडियो में हम जो छः से सात ऐसी वैरायटियों को बताने जा रहे हैं जिनको आप अगर कम सिंचाई कर सकते हैं या सिंचाई की इतनी अच्छी व्यवस्था नहीं है वहाँ पर भी लगा सकते हैं, और यदि टेम्परेचर अधिक हो जाता है तो उस टेम्परेचर को सहन करने वाली ये सभी वैरायटियाँ हैं, तो ऐसे क्षेत्र में भी आप लगा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम बात करते हैं इन छः वैरायटियों के बारे में। तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, जिससे आने वाली वीडियो भी देखने को मिलती रहेंगी। एच आई पंद्रह सौ, जिसको अमरता नाम से भी बोलते हैं, इसे अगेती और पिछेती के रूप में लगा सकते हैं, यानी आप नवंबर से लगा करके और दिसंबर लास्ट तक लगा सकते हैं। 108 से 10 दिन में ये पककर तैयार हो जाती है और 16 से 18 कुंतल तक आपको पैदावार ये दे देती है। ये मध्य क्षेत्र के लिए अच्छी है, मध्य क्षेत्र के किसान भाई इसको लगाते भी होंगे। और ये ऐसी एक वैरायटी है जो कम पानी में भी हो सकती है, यानी यदि आपके क्षेत्र में सिंचाई करने की इतनी अच्छी व्यवस्था नहीं है, एक दो ही सिंचाई कर पाते हैं, तब भी ये वैरायटी आपको अच्छी खासी पैदावार दे देगी। और अगर लास्ट में टेम्परेचर एकदम बढ़ भी जाता है, हाई टेम्परेचर होता है, तो उसको भी ये सहन कर लेती है और आपको उस स्टेज में भी ये पैदावार काफ़ी बढ़िया दे देती है। एच आई पंद्रह इकतीस, दोनों में कोई अंतर नहीं है, थोड़ा उत्पादन में अंतर है। पंद्रह इकतीस जो है अट्ठारह से बीस कुंतल तक आपको पैदावार दे देगी और 108 से 10 दिन में ये भी पककर हो तैयार हो जाती है। इसको भी आप नवंबर से लास्ट दिसंबर तक लगा सकते हैं। और मध्य क्षेत्र या ऐसे क्षेत्र जहां पर आप लेट बुआई करना चाहते हैं या हाई टेम्परेचर हो जाता है, तो ऐसे क्षेत्रों के लिए अच्छी है और दो सिंचाइयाँ भी कर लेते हैं तो और भी बढ़िया पैदावार आपको मिल जाएगी, क्योंकि ये दोनों की दोनों ऐसी वैरायटियाँ हैं जो हाई टेम्परेचर को सहनशील करने वाली वैरायटियाँ हैं। एच डी तीस तैंतालीस जो सन 2011 में लॉन्च की गई थी, यानी विकसित की गई थी, और इसको जो है उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश दोनों जगह पे लगा सकते हैं। एक सौ तीस से चालीस दिन में पककर तैयार होती है, थोड़ा लंबा समय लेती है, लेकिन इसमें वो सभी खूबियां हैं। जैसे यदि आप असिंचित क्षेत्र में या कम सिंचाई कर पाते हैं तो कम सिंचाई वाले क्षेत्र में भी लगा सकते हैं, पिछेती बुआई भी कर सकते हैं, दिसंबर के लास्ट तक इसकी बुआई की जा सकती है और बयालीस कुंतल प्रति हेक्टेयर तक ये पैदावार दे देती है। यानी एकड़ की बात करें तो वही अट्ठारह बीस कुंतल इसकी भी पैदावार आपको एक एकड़ में मिल जाती है। और पौधे की हाइट अर्धबौनी होती है और हाई टेम्परेचर को सहन करने की इसमें भी क्षमता है। तो अगर आप थोड़ा उपज ज़्यादा चाहते हैं, थोड़ा लंबे समय की अवधि वाली वैरायटी लगाना चाहते हैं, तो ये वैरायटी आपके लिए परफेक्ट हो सकती है।
HD उनतीस सत्तासी, जिसे पूसा बहार नाम से जाना जाता है, सन 2010 में इसे विकसित किया गया था। पीजेड क्षेत्र के लिए है। तो अगर आप बरानी क्षेत्र में रहते हैं, सिंचाई करने के इतने अच्छे साधन नहीं हैं, सीमित साधन है और हाई टेम्परेचर लास्ट में हो जाता है, तो ऐसी परिस्थितियों को ये झेल सकती है और 20 से 22 कुंतल तक प्रति हेक्टेयर ये पैदावार देती है, क्योंकि पीजे क्षेत्र में अधिक उत्पादन देने वाली क्षमता की वैरायटी नहीं है। लेकिन अगर आप दो सिंचाइयाँ भी कर लेते हैं तो ये उत्पादन बढ़ करके 30 से 32 कुंतल प्रति हेक्टेयर हो जाएगा। तो इस वैरायटी को भी लगा सकते हैं, खाने में अच्छी है, 110 दिन तक ये पककर तैयार हो जाती है। तो एक अच्छी वैरायटी है, इसकी आप बुआई कर सकते हैं। HD उनतीस पचासी, जिसे पूसा बसंत कहते हैं, इसे सन 2010 में विकसित किया गया था और पूर्वी उत्तरी भाग के लिए ये वैरायटी है जो सिंचित, असिंचित, अगेती, पछेती सभी परिस्थितियों में बुआई की जा सकती है। 30 से 40 कुंतल प्रति हेक्टेयर पैदावार इससे मिल जाती है। मात्र 108 दिन में ही पककर तैयार हो जाती है। तो अगर आप सिंचाई करने के क्षमता नहीं है, सिंचाई करने के इतने अच्छे साधन नहीं हैं, तो उन क्षेत्रों में भी लगा सकते हैं और सिंचाई एक दो कर सकते हैं, तो ऐसे क्षेत्र में भी इस वैरायटी को लगा सकते हैं। बाकी लास्ट में यदि टेम्परेचर बढ़ता है तो ऐसी परिस्थितियों को भी ये वैरायटी झेल सकती है। तो कुल मिलाकर के ये पाँच छः वैरायटियाँ हैं जिनको आप हाई टेम्परेचर अगर होता है या ऐसी स्थितियाँ बनती हैं तो ऐसे स्थितियों में इन वैरायटियों को चयन कीजिए। उत्पादन तो अच्छा मिलेगा, उसके साथ साथ जो है आपको सिंचाई करने की भी इतनी ज़्यादा झंझट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो बस दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नए वीडियो में, धन्यवाद।